आज का मारा शेशन है क्लास फिर्ट सब्जेक्ट हिंदी पार्ट एक मेरा देश यहां में कवीता दिये हुई है सुन्दर मंदिर वीना बाशुरी उचे पर्वत गहन गुफाई यहां कुँचती वेद रिचाए गौरवशाली महिमा मंदित भवी अनुठा मेरा देश सुन्दर मंदिर वीना बाशुरी उचे उचे पर्वत और गहरी गुफाई यहां कुचती वेद रिचाए यहां वेदों की हमाजी पुचती है गौरवशाली महिमा मंदित हमारा ऐसा अनुठा देश बड़े तपस्वी बड़े यशस्वी सिद्ध नाथ योगी और ग्यानी महापुर्शों की जन्म इस्तत्री यहां संस्कृति की यहां मिले निशाने बड़े बड़े तपस्वी बड़े बड़े यशस्वी सिद्ध नाथ योगी ग्यानी महापुर्शों की हमारी यह जन्म स्तली है जन्म इभुमी है और यहां पर कई संस्कृतियों की निशानिया मिलती है जब जब भिचलित होते जब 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 वाना विश्वीत होता है शांति खुजने के लिए भारत आता है दूर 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 तक देशों तक हमारे भारत की संद्धा की कहानिया फैली हुई है धन विज्ञां से जो नहीं मिलता वैसा कमल यहां पर खिलता भाव औरह आदऱ्ु वाला बड़ा निराला मेरा देश धन विज्ञां से जो नहीं मिलता है ऐसा यहां पर हमारे भारत मिलता है भाव और आदर्ट को वाला बड़ा निराला बड़ही संद्धर अमारा देश है भाती-भाती की है प्रतिभाय जिनको देंग रह जाने एक और सोदर्भ करने वाले एसी भाती-भाती के अलग-अलग प्रतिभाय वाले रोह हमारे हैं जिनको देखक नहें की दूश्रे देश्निषलétéर्व रह जाते विश्व भ्रहमन करकी जो आये वो भी कहे धन्द के घंड ही इसमें अलों के गंद रहते हैं वह भी कहते हैं और यहां की गंद ही है वूलोफॉलो और नाई बहारों से हंस्ता गाता परिवेच बड़ा अनुक्त मेदाधिछ पुलो-फोलो और नई बाहरुचे हस्ता काता है, यह अमारा परिवेश यह माहोल है, और यह अमारा बढ़ाई अनोखा अमारा देश है, यही पे अमारा यह कविता खतम होती है, आगी अमारे शब्द अल्ड, देखते ने अनुठा, अनुठा का अनोखा, भगव्य का शांद या शश्वी का जिनका नाम प्रसिद्ध हो तपस्वी तप करने वाला विचलीन बेचेन प्रतिभाय विशेश योग किता है परिवेश माहो आत्मविज्ञाने अपनी आत्मा की खोच करने वाले महिमा मंडित महिमाओं से युक्त अगलाया मरा अभ्यास इसका पहला है सही उ कि यहां को आपने देश को कहा गया है अनूठा या साधहरन अनूठा यहां पर सही का निशान लगाओं भारत में प्रतिवाय है यह प्रकार स्वें अने प्रकार यह विचलीन मनोश शांती खोजने आते हैं भारत, रूस, भारत दूसरा है हमारा कविता पढ़कर पंक्तिया पुरी करो यहां पे कविता के कुछ नाइने डी हुई है जो अधूरी है आपको पार्ट में से देखके इसे पुरी करना है तीसरा है हमारा निम्नलिक्त प्रश्णों के उत्तर लिखू कर अपने देश के विशे में कविता में क्या-क्या विशेषता बताई गई है उत्तर है हमारा कविता में अपने देश के बारे में बताया गया है कि यहां सुंदर मंदीर उचे परवत तता गेरी गुफाय है भारत किन की जन में स्थरी है? उत्तर हमारा भारत महापुर्षों की जन में स्थरी है भारत में केसी प्रतिभाय है? उत्तर हमारा भारत में भाती भाती की प्रतिभाय है जेसे वीर, योध्धा, सेनिक, कवी, गायक तथा वेग्यानिक आदि पूरा विश्व घूम लेने वाले लोग भी भारत के बारे में क्या विचार करते हैं? उत्तर हमारा पूरा विश्व गूम लेने वाले लोग कहते हैं कि भारत की धर्ती धन्ने है तथा इसमें एक अलोकिक गंद विचरती है भाषा की बाद पहला हमारा पड़ो और समझो या आपको खुद करना है दूसरा हमारा अनेक शब्दों के लिए एक शब्द ढूनकर लिगो यहाँ पर आपको कुछ वाक्य दिये हैं उनके एक वाक्य में आपको आंसर या उत्तर लिखना है कर जो इस लोक का ना हो अलोकिक ख जो वंदना के योग्य हो वंदनिय गर जिसकी उपेख्षा हो उपेख्षिक गर संकर देखकर भाग जाने वाला कायर अना व्यसन करने वाला व्यसनी थी तीसरा है हमारा वर्ण विछ इचेत करू यहां पर आफको को शब्द दिये गया है उसको कैसे अलग-अलग भागों में बाठना है हमें जैसे कर है हमारा गाएक गायक मा देखो गर गर हमारा वेंजन है गर लिक्के हमने इसके निचे हलंत लगाया या की लगा लगी है कर दो करना है चौंशी है इसे लिग ले चाना है ऋमेरी सीमिल करो मतलब आपको यहाँ पर मिलाना है कुछ विलोम शब्द दिये हुए, मतलब उनके उल्टे शब्द दिये हुए, उनसे उनको मिलाना है, जैसे सुन्दर, सुन्दर का उल्टा क्या होता है, बतसूरत, ज्यानी का क्या होता है, अज्यानी, वीर का क्या होता है, कायर, सपूत का, कपूत, बढ़ा का, छोटा, यहा और आपको वाट्सु ग्रूप में इंफोर्मेशन दे दी जाएगी तब आपको इसे को इसकोल में लाकर चेक भी करवाना है थांक यू